A B P S news.
गांव की स्थिति और आवश्यकताओं को ABPS न्यूज़ के माध्यम से सरकार तक पहुंचाने का सिलसिला जारी रखते हुए हमारी टीम जिला बिजनौर के ब्लॉक अल्हैपुर धाम में स्थित उमरपुर खादर गांव पहुंची। इस समय महेश कुमार को ग्रामवासियों ने अपना प्रधान चुनकर उन्हें यहां के विकास की जिम्मेदारी सौंपी है। वर्तमान प्रधान द्वारा गांव में विकास कार्य बेहतर तरीके से कराया जा रहा है। लगभग पंद्रह सौ की आबादी वाला यह गांव जिला मुख्यालय से सत्तर किलोमीटर दूर, तो वहीं ब्लॉक से इस गांव की दूरी मात्र पच्चीस किलोमीटर ही है। लगभग सात सौ पचास वोटर वाला यह गांव विकास के पथ पर अग्रसित है। गांव की मौजूदा स्थिति से रूबरू होते हुए हमने पाया कि गांव में लगभग एक सौ तैंतालीस राशन कार्ड धारक हैं। जब गांव में सरकारी सुविधाओं का जायजा लिया गया तो पाया कि वर्तमान में गांव में एक भी पेंशन लाभार्थी नहीं है। बात अगर शिक्षा के स्तर की की जाए तो गांव के प्राइमरी विद्यालय में लगभग सौ बच्चे अध्ययनरत हैं। वहीं बात अगर विकास कार्यों की की जाए तो वर्तमान प्रधान द्वारा गांव में पेयजल आपूर्ति व्यवस्था दुरुस्त रखने के लिए पंद्रह हैंडपंप लगवाए गए हैं। वहीं छह और हैंडपंप सरकार से लगवाने की मांग है। वहीं बिजली व्यवस्था दुरुस्त रखने के लिए साठ विद्युत पोल, दो विद्युत ट्रांसफार्मर व सोलर लाइटें भी लगवाई गई हैं। वर्तमान प्रधान द्वारा गांव में सी सी टाइल्स रोड, खडंजे, पानी निकासी के लिए नाला व स्वच्छ भारत मिशन के तहत शौचालयों का भी निर्माण कराया गया है। ABPS न्यूज टीम से बात करते हुए वर्तमान ग्राम प्रधान ने गांव में सी सी टाइल्स रोड, खडंजे, कन्या पाठशाला, सरकारी ट्यूबवेल, बारात घर, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत बत्तीस आवास तथा स्वच्छ भारत मिशन के तहत दस शौचालयों का भी निर्माण कराने की मांग राज्य व केंद्र सरकार से की है।
महेश कुमार बोल रहा हूँ। मेरी ग्राम पंचायत में जो भी धनराशि आई अब तक, वो मैंने सदुपयोग से उसका प्रयोग किया है। और दूसरी बात यह है कि मेरी ग्राम पंचायत में ना ही तो कन्या पाठशाला है, ना ही पंचायत घर है और ना ही बारात घर है, ना आंगनबाड़ी केंद्र है, ना जूनियर हाई स्कूल है। मैं अपनी ग्राम पंचायत की स्थिति ज़्यादा ख़राब होने के कारण मैं ये प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री जी से अनुरोध करना चाहता हूँ कि मेरी ग्राम पंचायत में ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दे करके इसका प्रयोग कराएं। और मैं सभी चीज़ों की मांग करने के लिए मैं आपसे अनुरोध करता हूँ।
हूँ। हमारे प्रधान जी महेश कुमार जी ने बहुत अच्छा कार्य करा है और जो सब गांव की देख रेख कर रहे हैं, जो ऊपर से जो हाँ धर्म वाले आता है या अपने पास से भी लगाने की इच्छा करते हैं, मतलब बहुत अच्छा इनका रोल रहा है, चल रहा है।